सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक और नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गाइस अगर आपका India Post Payment Bank है और दोस्तों आप अपने India Post Payment Bank का ATM card पता करना चाहते हैं और डेबिट कार्ड पता करना चाहते हैं, तो दोस्तों कैसे आप लोग अपने एटीएम डेबिट कार्ड को पता कर पाएंगे, इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो उसके लिए गाइस क्या करना पड़ेगा, आपको वीडियो को लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप वॉच करना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप लोग अपने ATM card को ईजिली पता कर पाएंगे। तो दोस्तों आपको ATM card पता करने के लिए गाइस क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले गाइस आपको अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पर गाइस आपको ippb mobile banking app को डाउनलोड कर लेना है। अगर दोस्तों आप लोग इस एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड कर लिए हैं और बना लिए हैं तो गाइस ठीक है, अगर नहीं बना है तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, जहां से गाइस इस एप्लीकेशन को आप जो है अपना अकाउंट नंबर डाल के और कस्टमर आईडी डाल के और अपना मोबाइल नंबर डाल के गाइस अपना जो है डेट ऑफ बर्थ डाल के आप इस एप्लीकेशन को जब बना लिए होंगे तो गाइस आपको इस एप्लीकेशन में एक एम पिन सेट किए होंगे, तो आपने एम पिन डाल के गाइस आप इसमें जब लॉगिन होंगे, जैसे गाइस इस एप्लीकेशन को मैं इस तरीके से ओपन करूँगा और यहाँ पर गाइस मैं अपना एम पिन डाल दूंगा। इसी तरीके से गाइस आपको भी एम पिन अपना डाल देना है। एम पिन डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन रहेगा इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको इस तरह का इंटरफेस आ जा रहा है और उसके बाद में गाइस अब आपको क्या करना है, यहाँ से गाइस आप ऊपर अपना आई वाले पे क्लिक करके अपना जो है पैसा देख सकते हैं, आपके बैंक में कितना पैसा है। उसके बाद में गाइस आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई सर्विसेज का, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा तीसरे नंबर पे गाइस, यहाँ पर रुपए डेबिट कार्ड का। तो दोस्तों जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर गाइस आप में इस तरह का इंटरफेस आएगा। अगर दोस्तों आप में इस तरह का इंटरफेस नहीं आ रहा है, डायरेक्टली अप्लाई करने का ऑप्शन आ रहा है। अगर दोस्तों आप लोग अभी तक अपने ATM card को अप्लाई भी नहीं किए हैं, अप्लाई करने का प्रोसेस दूसरा होता है गाइस। पहली बार अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं, अभी तक आप अप्लाई भी नहीं किए, तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, आप जाके वीडियो के टाइटल पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, तो आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हैं, जहाँ से गाइस मैं ATM card को बताया हूँ कि गाइस कैसे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसेस दूसरा होता है और यहाँ पर पता करने का प्रोसेस दूसरा होता है। पता करने का मतलब आप पहले अप्लाई कर चुके थे, उसके बाद में आप पता कर रहे हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, तो आपको यहाँ पर व्यू कार्ड डिटेल पर क्लिक करना है। उसके बाद में आप जो अपना एम पिन बनाए होंगे गाइस चार अंक का, वही एम पिन फिर से आपको डाल के कन्फर्म कर देना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पर आपके ATM card जो है शो हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा ATM card है गाइस, यहाँ पर नंबर वगैरह सब कुछ शो हो गया है और यहाँ पर गाइस वर्चुअल डेबिट कार्ड लिखा हुआ है, सेविंग अकाउंट नंबर है लास्ट का। और यहाँ पर आपको नीचे गाइस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा गाइस यहाँ पर वैलिडिटी भी मेरा शो हो रहा है गाइस। यही वैलिडिटी आपको Phone pe में लगता है जब आप लोग Phone pe अकाउंट बनाते हैं। दोस्तों अगर आप लोग Phone pe अकाउंट भी बनाना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। अगर आप पेटीएम बनाना चाहते हैं, कुछ भी बनाना चाहते हैं तो आप सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लीजिएगा, वहाँ पर सब कुछ आपको मिल जाएगा, आप रीड कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग अपने ATM card को पता कर सकते हैं अगर आपका India Post Payment Bank है। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करेगा एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।